हलो माई डियर फ्रेंड्स कैसे हैं आप लोग आई होप आप लोग अच्छे होंगे आज मैं आप लोगों के लिए कुछ बेसिक चीज़े लेके आया हूँ यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए जिससे हम कोई भी वीडियो लेकर आएं तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले So let's begin the video So friends मैं आज लेके आया हैं आप लोग के लिए कुछ बेसिक नॉलेज First है natural number Natural number are those numbers which we use to count Natural number are numbers होते हैं जिने हम counting में यूज करते हैं या गिंती में यूज करते हैं A set of natural numbers is typically expressed by symbol n जो natural number का set होता है उसे उसका symbol n होता है जिसे हम n से प्रदर्शित करते हैं Natural number का symbol n होता है उसे हम n से प्रदर्शित करते हैं Natural number का example देखते हैं एक्जाम्पल नम्बर का है वन, टू, थ्री, फूर, एन सो आन, नेट्रल नम्बर का एक्जाम्पल होता है, वन से इंफाइनेट, मतलब एक से लेकर अनन्द तक की सवी संख्याएं नेट्रल संख्याएं होती हैं, जिसमें कोई भिंड नहीं होता है, वेब पूर संख्याएं जिसमें कोई भी भिंड नहीं होता है, कलेक्शन आफ इंटीजर्स, जो इंटीजर्स का कलेक्शन होता है, एन जीरो, और जिसमें जीरो इन क्लिवड होता है, मतलब जीरो के साथ साथ इंटीजर्स भी होता है, उसे होल नम्बर बोलते हैं, whole number का символ क्या होता है w whole number का символ होता है w इसे हम w से the दर्सित गाते है whole number का मतलब है pool संखिया whole number का मतलब होता है pool संखिया चलिए हम example देखते है whole number का बोला है इंटीजर्स के शांस साज 0 भी सामिल होता है whole number में तो 0, 1 2, 3 4 and so on मतलब 0 से लेके अनन्द तक की सभी संख्या है whole numbers कहलाती है 0 से लेके अनन्द तक की सभी संख्या है whole numbers कहलाती है थर्ड आप लोग के लिए थर्ड है even numbers even numbers third है even numbers even numbers वे numbers होते है even numbers वे numbers होते है जो दो से पोड़ता विभाजित हो जाए even numbers are integers that are exactly divisible by 2 when वे संख्याएं जो दो से पोड़ता विभाजित हो जाती है उन्हें संख्याएं कहते हैं यह मतलब even number मतलब sum संख्याय even number मतलब संख्याय वे संख्याय जो दूर से पूरता विभाजित हो जाती है उन्हें even number या संख्याय कहते है चलिए इसका example दिखते है even number का example है 2, 4, 6, 8, 10, 12, and so on. वे संख्यां जो दो से पूरतर विभाजित हो जाए, दो से पूरी तरीके से विभाजित हो जाए, डिवाइड हो जाए, वे even नमबर का लाती है. और नमबर का मतलब होता है विशां संख्यां, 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 और नमबर का मतलब होता है विशां संख यदि हम दोसे विभाजित करते हैं, यदि रेंडी हम दो और नमबर में यदि हम दो से डिवाइट करते हैं भाग करते हैं तो उसमें सेश फल बचता है चलिए इसका एक्जामपल देखते हैं इसका एक्जामपल है 1, 3, 5, 7, 9, 11, and so on